DRDO CEPTAM 10 ADMINISTRATIVE ASSISTANT English और हिंदी। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो सेफ स्कोर के बारे में देख रहे होंगे, तो यहाँ पर मैं आपको सारी चीज़ें मैं आपको एक एक करके क्लियर करूँगा जिससे आपका जो डर है वो दूर हो जाए। किस किस तरीके से आपको स्कोर करना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ और क्या-क्या चीज़ें आप सभी को दिमाग में रखनी है, ठीक है। अब किस तरीके से यहाँ पे आपका सेफ स्कोर रहेगा, क्या एवरेज स्टूडेंट करेगा, कितने स्टूडेंट को सिलेक्ट किया जाएगा, क्या आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो आपके क्या रहने वाले हैं, क्या-क्या चीज़ें आपका टाइपिंग क्वालिफाइंग रहेगा नहीं रहेगा, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। सभी स्टूडेंट जितने भी हैं जिनको डाउट रहे Instagram पर SarkariNaukriValeBaba टाइप करके पूछ सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप भी आप सभी ज्वाइन कर लेना, जो भी आपको वहाँ पे अपडेट रहेगी मिलती रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की में जो आपकी वैकेंसी है इंग्लिश में वो है आपकी 250, हिंदी में आपकी वैकेंसी है आपकी 12 है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि भाई कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो क्वालिफाई करेंगे नेक्स्ट स्टेज के लिए। तो यहाँ पे जो आपका एग्जाम है वो आपका दो टीयर में होगा। टीयर वन आपका होगा सीबीटी का, आपको पता होगा। टीयर टू आपका जो होगा वो टाइपिंग का होगा, आपको पता होगा ये तो बकवास बता रहे हैं कि ये तो दोनों तो हमें भी पता है, ठीक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आपका ये है कि टीयर वन के हिसाब से आपका जो कट ऑफ है वो आपका टीयर टू के लिए भी बनेगा और इसके बाद फाइनल कट ऑफ भी जो है वो आपका इसी बेस्ड बनेगा, क्योंकि टीयर टू टाइपिंग आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है। और टीयर वन में जो आपका <coughs> सेक्शनल कुछ भी नहीं है, आपका जो मिनिमम आपके मार्क्स हैं 40% आपके आने चाहिए you are, O B C और S C, U R, O B C और ई डब्ल्यू एस में, और एस सी एस टी के लिए 35%। तो यहाँ पर अगर आप देख लो 75% में अगर आप देखोगे कि भाई 40% जो आपके मार्क्स हैं वो आपके आने ही चाहिए, मतलब 40% कितना हो गया जाके आपका 30 आपका जो है वो आपका मार्क्स जो है वो आपका हो गया जाके, ठीक है। और एस सी एस टी के लिए आपका कितना हो गया 35%, तो 75 का 35% आप निकाल लोगे तो लगभग 25 के ऊपर ही आपका लगभग आएगा, ठीक है। तो वो आप निकाल लेना कैलकुलेशन, ठीक है। तो मिनिमम क्वालिफाइंग आप समझिए कि आपको इतने लाने ही लाने। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट इंग्लिश में आपकी 250 वैकेंसी अगर है तो बच्चा कितना क्वालिफाई करके टीयर टू में सिलेक्ट किया जाएगा, ये भी देख लेते हैं, क्योंकि ये भी आपका इंपॉर्टेंट है कट ऑफ के लिए। तो बच्चा आपका कितना जाएगा, एक रेशियो आठ में बच्चा आपका सिलेक्ट किया जाएगा, जो कि आपका 2000 के करीब आपका जो बच्चा है वो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट इंग्लिश में सेलेक्ट होगा। लगभग ये 2000 ना सिलेक्ट करके 2100 या 2200 के करीब बच्चा सेलेक्ट करते हैं, ज़्यादा बच्चे सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। और आपका अगर हम बात करें हिंदी में, तो हिंदी में आपका जो बच्चा जो एक्चुअल 96 होगा, लेकिन आपका जो बच्चा है वो लगभग 130 या 140 के करीब आपका सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि भाई नंबर ऑफ वैकेंसी के हिसाब से, बच्चों के हिसाब से आपकी जो कट ऑफ है वो भी कहीं ना कहीं आपकी वेरी करेगी। तो यहाँ पे अगर हम बात कर ले सेफ स्कोर के बारे में कि भाई सेफ स्कोर कितना होना चाहिए अगर हमें एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट इंग्लिश या हिंदी जिसके लिए फॉर्म भरा है, तो यहाँ पे बात कर लेते हैं सबसे पहले हम इंग्लिश के बारे में।
क्योंकि वहाँ पर जो आपकी कट ऑफ है वो इंग्लिश वालों के लिए कम रहेगी। क्यों? क्योंकि देखो 75 का पूरा पेपर है, जिनमें से 37 क्वेश्चंस जो हैं वो 50% क्वेश्चंस आपके आएंगे रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी से, और इसके बाद जो आपके क्वेश्चंस आपके आएंगे इंग्लिश और जीए से। अगर ऑन एवरेज हम देखें, क्योंकि जिस हिसाब से आपका जो कट ऑफ सेफ स्कोर होता है वो ऑन एवरेज देखा जाता है। ऑन एवरेज अगर हम बात करें तो 37 मतलब 50% में आपका जो, अ, बच्चा स्कोर करेगा वो 37 मार्क्स में न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग में आपका 30 के करीब जो है वो बच्चा स्कोर करेगा। और इंग्लिश और जीए में अगर हम देखें तो इंग्लिश और जीए में बच्चा जो स्कोर करेगा वो मिनिमम आपका लगभग 15 से 18 मार्क्स के बीच आपका बच्चा जो है वो आपका स्कोर करेगा टीयर 1 में। तो इस तरीके से अगर हम सेफ स्कोर की अगर हम बात करें तो टीयर 1 के लिए आपका जो सेफ स्कोर होना चाहिए, मतलब टीयर 2 में क्वालिफाई करने के लिए, तो वो आपका जनरल कैटेगरी के लिए अगर हम बात करें तो आपका 47 से 48 के ऊपर आपका होना चाहिए टीयर 2 में क्वालिफाई करने के लिए। ये दिमाग में आप अच्छे से रख लो, ये बात करो ADMINISTRATIVE ASSISTANT ENGLISH के लिए, ठीक है। और ओबीसी की अगर हम बात करें तो ओबीसी ईडब्ल्यूएस का जो आपका रहेगा वो भी आपका ज़्यादा नहीं रहेगा, वो आपका 45 के ऊपर जो है वो आपका रहेगा, ठीक है। जनरल के आस पास आपका ये जो रहेगा। एस सी एस टी की बात करें तो एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो आपका 43 के करीब आपका हो सकता है, 42, 43 के करीब। और एसटी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो आपका 38 या 39 के ऊपर जो है वो आपका रहेगा। और ये सिर्फ और सिर्फ टीयर 2 के क्वालिफाइंग के लिए, क्योंकि टीयर 2 के बाद आपका जो फाइनल कट ऑफ है वो बनेगा तो इसी बेस पे, लेकिन आपका जो टाइपिंग है वहां से आपका प्रॉब्लम क्रिएट होगा कि वहां पे जो बच्चा टाइपिंग कर ले जाएगा अगर उसके मार्क्स कम भी है तो हो सकता है सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाए। तो अभी फाइनल कट ऑफ के बा-, बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन अभी हम सिर्फ चर्चा करते हैं टीयर 1 के सेफ स्कोर के बारे में। तो ये आपका ADMINISTRATIVE ASSISTANT हिंदी का, इंग्लिश का हो गया। हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में बच्चा आपका कम रहेगा, फॉर्म भी आपके कम डाले हुए हैं, साथ ही आपका हिंदी में बच्चे भी कम सेलेक्ट होंगे। तो हिंदी के लिए जो आपका जनरल कैटेगरी के लिए जो आपका जो कट ऑफ आपका रहेगा वो आपका रहेगा 53 के ऊपर आपके जो मार्क्स हैं वो आपके होने चाहिए, ठीक है। ओबीसी की अगर हम बात करें तो ओबीसी कैटेगरी के लिए आपका 51 के ऊपर मार्क्स होने चाहिए, 50, 51 को, और सेम एज ईडब्ल्यूएस भी इसी तरीके से आपके होने चाहिए। एससी की बात करें तो 47 के ऊपर मार्क्स होने चाहिए, और एसटी कैटेगरी की बात करें तो आपका 42 के ऊपर जो मार्क्स है वो आपका ADMINISTRATIVE ASSISTANT हिंदी में आप सभी के होने चाहिए टीयर 2 में क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट के मार्क्स इसके ऊपर आ रहे हैं तो आप पूरी तरीके से सेफ है। बस कोशिश करो कि जब एग्जाम देने जा रहे हो वहां पे आप 75 जो ओवरऑल टोटल नंबर ऑफ आपके जो, अ, मार्क्स हैं या क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं, फोकस पूरा उन पे करो। ये मत करो कि मुझे बस इतना स्कोर करना है बस और कुछ नहीं है। तो वहां पे आप 75 लेके चलो, बाकी कोशिश करो कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा कितने आप एग्जाम में बढ़ा सकते हो, क्योंकि कई बार मॉक टेस्ट में आपके कम आपके मार्क्स आते हैं और जो रियल मेन पेपर होता है उनमें आपके कई बार मार्क्स बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी हो जाती हैं, तो ये चीज़ दिमाग में रखो। जो भी मैंने पूरा स्ट्रेटेजी वाइज अलग अलग सब्जेक्ट का बताया है वो वीडियोज एक बार अच्छे से देख लो। बाकी जो भी क्वेरी है Instagram पर सरकार, SarkariNaukriValeBaba टाइप करके पूछ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल भी मत भूलना, ओके।